हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Study With Sujeet में। तो दोस्तों आज हम क्लास 12th के Biology के महत्वपूर्ण ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस के बारे में डिस्कस करेंगे जो हमारे बोर्ड एग्जाम के लिए अति महत्वपूर्ण है दोस्तों। तो आप बस सीधा से इन सभी क्वेश्चंस को अच्छे से याद कर लीजिएगा, बोर्ड के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। तो चलिए हम लोग बारी बारी से देखते हैं प्रश्न को। आज का फर्स्ट प्रश्न है कि टर्नर सिंड्रोम में कितने गुणसूत्र हैं। काफ़ी vvi प्रश्न है दोस्तों कि टर्नर सिंड्रोम में कितने गुणसूत्र होते हैं। तो जब इसका आंसर पूछेगा तो ये 45 हो जाएगा। ऑप्शन नंबर जो ए है वह राइट आंसर हो जाएगा। अगर वहीं डाउन सिंड्रोम होता तो डाउन सिंड्रोम में 47 होता है, याद रखेगा। और वैसे भी गुणसूत्र मानव के गुणसूत्रों की संख्या 46 होती है, यानी कि 23 जोड़े होती है। तो याद रखिएगा ऑप्शन नंबर जो यहाँ पे ए है वह राइट आंसर हो जाएगा। और यहाँ पे आप देख रहे होंगे दूसरा नंबर प्रश्न को कि जल में कोलाई की अधिकता किसका सूचक है। तो उम्मीद करते हैं आपका आंसर आ गया होगा कि जल में कोलाई की अधिकता ये सभी का सूचक हो सक-, हो जाएगा दोस्तों। ऑप्शन नंबर जो यहाँ पे डी है वह राइट आंसर हो जाएगा। लास्ट में कमेंट जरूर कीजिएगा कि ये सेशन आपको कैसे लगा। 70 में 70 ऑब्जेक्टिव यहाँ पे होने वाले हैं दोस्तों। तो 70 में आप कितने प्रश्न पहले से जानते थे जरूर कमेंट कीजिएगा दोस्तों। और निम्नांकित में कौन कैंसर कोशिकाएं हैं, काफ़ी महत्वपूर्ण है कि निम्नांकित में कौन कैंसर कोशिकाएं हैं। तो जब हेला कोशिकाएं कहेगा, हेला कोशिकाएं यही कैंसर कोशिकाएं के रूप में होती है। ऑप्शन नंबर जो यहाँ पे बी है वह राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। आप बस सीधन से इन सभी क्वेश्चंस को अच्छे से याद कर लीजिएगा, यानी कि देख लीजिएगा। बहुत ही महत्वपूर्ण सेशन आज की होने वाला है। Z Z upon Z W तरह का लिंग निर्धारण किसमें देखा गया है? तो यह जो सर्वप्रथम देखा गया था यह मोर में देखा गया था, यानी कि ऑप्शन नंबर जो यहाँ पे सी है वह राइट आंसर हो जाएगा। अगर आपका 50 प्लस अगर इसमें रिजल्ट आता है 70 में, तो उम्मीद करती करिए कि आपका 35 नंबर किसी का बाप से नहीं रुका जा सकता, यानी कि 35 नंबर आप आसानी पूर्वक आप ला पाएंगे दोस्तों, पूर्णतः आसानी से। और यहाँ पे आप देख रहे हैं कि अदरक में कायिक प्रवर्धन किसके द्वारा होता है। तो अदरक में जब कहेगा दोस्तों तो यह राइजोम के द्वारा संभव हो पाता है। ऑप्शन नंबर जो यहाँ पे ये जो है वह राइट आंसर हो जाएगा। जिस तरह से हम लोग फिजिक्स केमिस्ट्री में 35 में 35 कर कर आए हैं, यानी कि 70 में 70 क्वेश्चंस, तो उसी तरह से Biology में भी हम लोग फार कराएंगे दोस्तों। आप तो फिजिक्स का क्वेश्चन देखते होंगे कि subjective question A to Z लग रहा था, ए टू जेड दोस्तों, यानी कि अम्लीय वर्षा में पीएच मान कितना होता है। तो अम्लीय वर्षा में पीएच मान जब कहेगा दोस्तों तो यह हो जाएगा ऑप्शन नंबर जो यहाँ पे सी है वह राइट आंसर हो जाएगा, अम्लीय वर्षा में याद रखेगा। और यहाँ पे आप देख रहे होंगे कि ट्रांसजेनिक सुनहरे धान में किस विटामिन की प्रचुर मात्रा पाई जाती है। तो उम्मीद करते हैं आपका आंसर आ गया होगा कि ट्रांसजेनिक सुनहरे धान में किस विटामिन की प्रचुर मात्रा पाई जाती है। तो याद रखिए ऑप्शन नंबर जो यहाँ पे जो ए है विटामिन ए वह राइट आंसर हो जाएगा। यहाँ पे बी जो है वह सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर। और यहाँ पे आप देख रहे होंगे ओनली यहाँ पे आंसर बताते हुए चलेंगे दोस्तों, क्योंकि आपके पास बहुत ही समय कम है, यानी कि जो 7 फरवरी आने वाली है उसके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण ये सेशन होने वाला है दोस्तों। तो निम्नांकित में कौन प्लाज्मिड है, तो यहाँ पे प्लाज्मिड पूछा है दोस्तों। तो प्लाज्मिड के रूप में जो, जो हो जाएगा दोस्तों, यह इसका जो सही आंसर हो जाएगा पी बी आर तीन सौ बाईस, यानी कि यहाँ पे जो ऑप्शन नंबर जो सी है वह राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। और यहाँ पे आप देख रहे होंगे कि इडली एवं डोसा का आटा किस सूक्ष्मजीव के प्रयोग से बनाया जाता है। तो उम्मीद करते हैं आपका आंसर आ गया होगा कि इडली एवं डोसा का आटा किस सूक्ष्मजीव के प्रयोग से बनाया जाता है। तो इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, यहाँ पे ईस्ट का प्रयोग करके ऑप्शन नंबर जो यहाँ पे डी है वह राइट आंसर हो जाएगा। और यहाँ पे आप देख रहे होंगे कि टी आई प्लाज्मिड किस में पाया जाता है, टी आई प्लाज्मिड किस में पाया जाता है। तो उम्मीद करते हैं आपका आंसर आ गया होगा ऑप्शन नंबर ए कि एग्रोबैक्टीरियम ट्यूमोफेशियंस में टी आई प्लाज्मिड पाया जाता है। ऑप्शन नंबर जो ए है वह राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। आप बस सीधा से इन सभी क्वेश्चन को अच्छे से तैयारी कर लीजिएगा प्लीज करके दोस्तों, क्योंकि यहाँ से अधिक कोई भी क्वेश्चन आने वाला नहीं है दोस्तों। और यहाँ पे एगारोज किससे प्राप्त किया जाता है, एगारोज, तो एगारोज आप कहेंगे तो ये समुद्री घास से, जो कि बिल्कुल ही सही आंसर हो जाएगा, समुद्री घास से एगारोज प्राप्त किया जाता है। तो चलिए हम लोग नेक्स्ट प्रश्न को देखते हैं। और यहाँ पे बारह नौ प्रश्न आप देख रहे होंगे कि यौन संचारित रोग होता है खसरा, टीबी, गोनोरिया और टाइफाइड। तो याद रहे दोस्तों कि यौन संचारित रोग में तीन ही होता है, सिफिलिस, गोनोरिया, गोनोरिया, गोनोरिया और एड्स, ये तीन ही होता है, याद रखिएगा, ठीक। तो तीन ही में से एक आपके बोर्ड एग्जाम में हंड्रेड परसेंट लिख लीजिए कि हंड्रेड परसेंट तीन में से एक रहेगा यौन संचारित रोग में। तो यहाँ पे गोनोरिया जो है वह राइट आंसर हो जाएगा। और एड्स में एक टेस्ट लगता है, उसे एलिसा टेस्ट के नाम से जानते हैं। और टीबी, यहाँ पे आप देख सकते हैं टाइफाइड में, टाइफाइड में विडोल टेस्ट लगता है, याद रखिएगा। और आनुवंशिक कूट में कितने कूट होते हैं, उम्मीद करती, करते हैं कि आपका आंसर आ गया होगा कि आनुवंशिक कूट में कितने कूट होते हैं। तो इसमें क्या होता है दोस्तों, इसमें चौंसठ कोडॉन होते हैं, यानी कि चौंसठ कूट होते हैं। ऑप्शन नंबर जो यहाँ पे डी है वह सही आंसर हो जाएगा। और यहाँ पे आप देख रहे होंगे कि वर्णांधता में रोगी नहीं पहचान पाता है। तो वर्णांधता में क्या होता है, ये यह एक प्रकार का आनुवंशिक रोग है वर्णांधता। और इसमें क्या होता है कि लाल और हरा रंग में व्यक्ति जो होता है वह अंतर नहीं दिखा पाता है कि कौन सा लाल है और कौन सा हरा। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर जो बी है वह राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। और ओपेरन मंडल प्रस्तावित किया था, तो उम्मीद करते हैं आपका आंसर आ गया होगा कि ओपेरन मंडल जो प्रस्तावित किया गया था यह जेकॉब तथा मोनाड के द्वारा प्रस्तावित किया गया था। ऑप्शन नंबर जो सी है वह राइट आंसर हो जाएगा। हमेशा तैयारी के साथ रहे दोस्तों, और कोई साथ भी छोड़ता है तो उसका असर ना पड़े आपकी तैयारी में दोस्तों। तो हमेशा तैयारी के साथ रहे, यानी कि सत्तर में सत्तर आपकी बात ठोक कराना है दोस्तों। इसमें भी जिस तरह से हम लोग physics, chemistry, biology, sorry biology अब तो होने वाली है, इंग्लिश से हो गया और हिंदी में भी तो ठोकना है। तो यहाँ पे एकिडना क्या है? तो एकिडना एक, यह एक प्रकार का योजक का कड़ी होता है। ऑप्शन नंबर जो यहाँ पे ए है वह राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। आप बस सीधा से इन सभी क्वेश्चंस को अच्छे से देख लीजिएगा, यहीं से question hundred to hundred percent रहने वाले हैं। ठीक, तो निम्न निम्न में कौन कीटभक्षी पौधा है? तो कीटभक्षी पौधा में ये ड्रोसेरा भी होता है और नेफेंथिस भी होता है। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर जो यहाँ पे सी है वो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, ए तथा बी दोनों। और यहाँ पे आप देख रहे होंगे कि शुक्राणु जनन का नियंत्रण किसके द्वारा होता है? तो शुक्राणु जनन, तो शुक्राणु जनन ये तो एल एच के द्वारा होता है। और ये ऑप्शन नंबर जो यहाँ पे जो बी है वह राइट आंसर हो जाएगा। सेशन अच्छी लगे लाइक जरूर कीजिएगा दोस्तों, चैनल पर नए जुड़े हो तो जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा दोस्तों। ये को, ये जो चैनल बनाया गया है सिर्फ आप ही के लिए बनाया गया है, आप जैसा चाहते हैं वैसा ही चैनल के माध्यम से प्रोवाइड किया जाता है और बोर्ड एग्जाम में हंड्रेड टू हंड्रेड परसेंट भी लड़ता है दोस्तों। आप तो देख ही चुके हैं पिछले केमिस्ट्री और जो फिजिक्स का जो एग्जाम हुआ है उससे रिलेटेड, आप तो जानते ही हैं खुद कि मानव रुधिर वर्ग ए बी में क्या होता है। तो मानव रुधिर ए बी वर्ग में क्या होता है कि इसमें एंटीबॉडी जो होता है वह अनुपस्थित रहता है, यानी कि उसमें नहीं रहता है। ऑप्शन नंबर जो यहाँ पे बी है वह राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। और गोल्डन राइस में पाया जाता है, तो याद रहे जो गोल्डन राइस होता है इसमें विटामिन ए पाया जाता है। और विटामिन ए कहने का अर्थ है कि धान की जो खेत है, धान की जो खेत में से जो गैसें निकलती है उसमें सी एच फोर निकलती है, यानी कि मीथेन गैस निकलती है। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर जो ए है वो राइट आंसर हो जाएगा। और यहाँ पे आप देख रहे होंगे कि मेंडल ने प्रस्तावित किया था, ये तो सभी को मालूम होंगे कि मेंडल ने प्रस्तावित किया था, तो ये आनुवंशिकता के नियम को प्रस्तावित किया था और 10% ऊर्जा का नियम ये लिंडेमान के द्वारा प्रस्तावित किया गया था। तो याद रखिएगा ऑप्शन नंबर जो यहाँ पे सी है वो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। और यहाँ पे आप देख रहे हैं कि मिट्टी को उपजाऊ बनाने में सहायक होता है, तो मिट्टी को उपजाऊ बना बनाने में जो सहायक रहता है वो तो जैविक खाद हो जाएगा। ऑप्शन नंबर जो यहाँ पे बी है वो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। और यहाँ पे आप देख रहे हो कि आर एन ए के आधार अनुक्रम इतना दिया गया है का सही आधार डी एन ए में क्या होगा, तो डी एन ए में पूछा है, तो डी एन ए में क्या होता है दोस्तों कि ये हो जाएगा option number B, B is the right answer for this question. Session अच्छी लगे जरूर लाइक कीजिएगा दोस्तों और इसे जरूर शेयर करने का प्रयास कर दीजिएगा। ठीक, नील हरित शैवाल किस खेत के लिए उपयोगी जैव उर्वरक है? नील हरित शैवाल, तो ये जो, जो दोस्तों होता है ये चावल के लिए उपयोगी है। ऑप्शन नंबर जो यहाँ पे डी है वो राइट आंसर हो जाएगा। चलिए हम लोग नेक्स्ट प्रश्न को देखते हैं। और यहाँ पे आप देख रहे होंगे कि ओकाजाकी फ्रेगमेंट्स कब बनता है। काफ़ी vvi प्रश्न है दोस्तों कि ओकाजाकी फ्रेगमेंट्स कब बनता है। तो उम्मीद करते हैं आपका आंसर आ गया होगा कि ये जो होता है डीएनए असंतत द्विगुणन में और डीएनए के पश्चिगामी स्ट्रैंड में। तो यहाँ पे जो डी है बी तथा सी दोनों ये सही आंसर हो जाएगा option number D. D is the right answer for this question. और आप सब्जेक्टिव क्वेश्चन चाहते हैं दोस्तों तो एक बार जरूर कमेंट कर दीजिए दोस्त, अगर समझते हैं तो जरूर कमेंट कर दीजिएगा दोस्तों कि सब्जेक्टिव भी सर करवा दीजिए, तो हम आपके बीच एकदम दानादन सब्जेक्टिव क्वेश्चन इतना अच्छा से करवा देंगे कि वहीं से क्वेश्चन पूछा जाएगा दोस्तों, वहीं के वहीं से, जिस तरह से फिजिक्स केमिस्ट्री में ए टू जेड ला रहा है दोस्तों। पक्षियों तथा तितली का डैना कैसा अंग है? तो उम्मीद करते हैं आपका आंसर आ गया होगा कि पक्षियों तथा जो तितली का डैना होता है वह असमजात अंग के उदाहरण होते हैं। ऑप्शन नंबर यहाँ पर डी है वह राइट आंसर हो जाएगा। और गोबर गैस से प्लांट में कौन सा जीवाणु प्रयुक्त होता है? तो गोबर गैस प्लांट जब कहेगा इसे मीथेन होता है तो मिथेनोजेंस इसमें जीवाणु प्रयुक्त होता है। ऑप्शन नंबर जो डी है वह राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। और यहाँ पे आप देख रहे होंगे कि किस जनन परत से रक्त तथा परिवार तंत्र का उद्भव होता है। काफी वीवीआई प्रश्न है दोस्तों कि किस जनन परत से रक्त तथा परिवार तंत्र का उद्भव हुआ है। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा दोस्तों यह हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी मिजोड, यानी कि मी-, मिजोडर्म से। ऑप्शन नंबर जो बी है वह राइट आंसर हो जाएगा। नाशपाती का वैज्ञानिक नाम क्या होता है नाशपाती का? तो नाशपाती जब कहेगा दोस्तों ये इसका पायरस कम्युनिस होता है। जिस तरह से मनुष्य का वैज्ञानिक नाम होमोसेपियंस होता है उसी प्रकार से नाशपाती का विज्ञा-, वैज्ञानिक नाम पायरस कम्युनिस होता है। और यहाँ पे प्रश्न पूछ लिया गया है कि मुकुलन द्वारा जनन किसमें होता है? तो मुकुलन द्वारा जब कहेगा दोस्तों ये ईस्ट में होता है। ऑप्शन नंबर जो यहाँ पे बी है वह राइट आंसर हो जाएगा। ईस्ट और यहाँ पे हाइड्रा हो जाएगा, ईस्ट और हाइड्रा, ठीक। तो ईस्ट और हाइड्रा यानी कि सी जो है वो राइट आंसर हो जाएगा। ईस्ट तथा हाइड्रा में मुकुलन द्वारा यहाँ पे प्रक्रिया होता है। ऑप्शन नंबर जो सी है वो राइट आंसर हो जाएगा। और द्विखंडन अभिक्रिया जो होता है वह अमीबा तथा पैरामीशियम में हो जाएगा दोस्तों। तो C is the right answer for this question. और यहाँ पे प्रकंद द्वारा कायिक प्रवर्धन किसमें होता है? तो प्रकंद द्वारा कायिक प्रवर्धन जो दोस्तों होता है दोस्तों, उम्मीद करते हैं आपका आंसर आगे होगा कि अदरक और हल्दी में प्रकंद द्वारा प्रवर्धन होता है। ऑप्शन नंबर जो यहाँ पे डी है वह सही आंसर के साथ राइट आंसर हो जाएगा। और शल्क कंद का निर्माण निम्नलिखित में कौन उदाहरण है? शल्क कंद का निम्नांकित में कौन उदाहरण है? तो आपका आंसर आ गया होगा कि बत्तीस का कि सी प्याज जो है वह राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। सत्तर में सत्तर ऑब्जेक्टिव होने वाले हैं। अगर सत्तर में अगर पचास प्लस अगर आप आंसर देते हैं दोस्तों, जरूर कमेंट कीजिएगा, आंसर आप देते हैं तो आपका मानिए कि पैंतीस में पैंतीस कोई नहीं रोक पाएगा दोस्तों, पैंतीस में पैंतीस दोस्तों कोई नहीं रोक पाएगा, कोई नहीं। आवृत बीजी में किस प्रकार का भ्रूण पोष पाया जाता है? आवृत बीजी में जो आवृत बीजी कहेगा दोस्तों तो हम लोग पढ़ क्या पढ़े हैं दोस्तों आवृत बीजी में थ्री एन, तो थ्री यानी कि त्रिगुणित, तो त्रिगुणित इसका बिल्कुल ही सही आंसर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर जो सी है वो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। और परागपिंड निम्नांकित में किसमें पाया जाता है? परागपिंड, तो परागपिंड या मदार में पाया जाता है। ऑप्शन नंबर जो यहाँ पे ए है वो राइट आंसर थर्टी फोर का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। और यहाँ पे आप देख रहे हो कि पार्थेनोकॉर्पिक फल का है, ये तो काफ़ी भी प्रश्न है कि निम्न में कौन पार्थेनोकॉर्पिक फल है, तो आपका आंसर आ गया होगा कि जो पैंतीस है इसका केला, केला is the right answer for this question, ठीक। और यहाँ पे आप देख स्तन ग्रंथियाँ निम्नांकित में किस ग्रंथि का रूपांतरण है, स्तन ग्रंथियाँ। तो स्तन ग्रंथियाँ दोस्तों जो होता है दोस्तों वह भी आपका आंसर आ गया होगा कि छत्तीस का आंसर क्या होना चाहिए, जो वे श्वेत ग्रंथियाँ से संबंधित रखता है। और हीमोकोरियल, हीमोकोरियल अपरा निम्नांकित में किस में पाया जाता है, भी भी प्रश्न है, काफ़ी महत्वपूर्ण है कि हीमोकोरियल अपरा निम्नांकित में किस में पाया जाता है, तो आपका आंसर आ गया होगा दोस्तों कि C is the right answer, sorry मनुष्य में पाया जाता है। ऑप्शन नंबर जो यहाँ पे बी है वो राइट आंसर हो जाएगा, C sorry B is the right answer for this question. मनुष्य में होमोकोरियल अपरा पाया जाता है। और यहाँ पे आप देख रहे होंगे कि भ्रूण में आनुवंशिक विकार के अध्ययन के लिए निम्नांकित में कौन सा परीक्षण इस्तेमाल होता है, तो भ्रूण में आनुवंशिक विकार के अध्ययन के लिए निम्नांकित में किसका परीक्षण होता है, तो आपका आंसर आ गया कि एमनियोसेंटेसिस का उपयोग होता है। ऑप्शन नंबर जो सी है वो राइट आंसर हो जाएगा। और अमर बेल क्या है, ये तो आपका बहुत ही वीवीआई प्रश्न है कि अमर बेल आखिर होता क्या है, तो अमर बेल का है दोस्तों, तो उस समय आपका आंसर आना चाहिए कि सी की पूर्ण तारा परजीवी होता है। C is the right answer for this question question दोस्तों। और यहाँ पे पूछ लिया गया है कि जलीय हाइड्रोफाइट्स पौधे का निम्नांकित में कौन उदाहरण है, जलीय पौधे का निम्नांकित में कौन उदाहरण है, तो उम्मीद करते हैं आपका आंसर आ गया होगा कि कमल भी होता है और हाइड्रिला और ट्रापा इसका राइट ऑप्शन में जो यहाँ पर डी है वो राइट आंसर हो जाएगा। जलीय पौधे, पौधे पे पूछा है तो ठीक, तो यहाँ पे जो डी है वो राइट आंसर हो जाएगा। और यहाँ पे उत्परिवर्तन निम्नांकित में किसके द्वारा प्रेरित कराया जाता है, तो उत्परिवर्तन, तो उत्परिवर्तन क्या होता है दोस्तों, इसमें गामा सॉरी उत्परिवर्तन में क्या होता है, इसमें गामा विकिरण का प्रयोग प्रेरित कराया जाता है। ऑप्शन नंबर जो ये है वो राइट आंसर हो जाएगा। और यहाँ पे पूछ लिया गया है कि मानव में रुधिर वर्ग ए बी ओ के लिए कितने जीन जिम्मेवार है, तो मानव रुधिर वर्ग ए बी ओ में कितने जीन जिम्मेवार है, तो आपका आंसर आ गया होगा कि तीन, जो कि बिल्कुल ही सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। और यहाँ पे आप देख रहे होंगे कि बी डी एन ए में दो न्यूक्लियोटाइड के बीच की दूरी कितनी होती है बी डी एन ए में, तो बी डी एन ए में क्या होता है तीन दशमलव चार एंगस्ट्रम, एक एंगस्ट्रम बराबर होता है दस के पावर माइनस दस मीटर होता है एक एंगस्ट्रम। और यहाँ पे समापन कूट पूछा है, तो निम्नलिखित में कौन समापन कूट है, तो उम्मीद करते हैं आपका आंसर आ गया होगा कि समापन कूट होता है U double A, U double A is the right answer for this question. Option number जो सी है वो राइट आंसर हो जाएगा। और यहाँ पे आप देख रहे हैं कि डी एन ए द्विकुंडली की विशेषता निम्नांकित में क्या है, तो डी एन ए द्विकुंडली की विशेषता निम्नांकित में क्या है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों, यह हो जाएगा पूरक तथा प्रति समानांतर। ऑप्शन नंबर जो ए है वो राइट आंसर हो जाएगा। मनुष्य का अवशेषी अंग निम्नांकित में बताए, तो मनुष्य का अवशेषी अंग यहाँ पे बताना है दोस्तों, तो यहाँ पे 46 का राइट आंसर हो जाएगा निक्टेटिंग झिल्ली और कॉर्किक्स, यानी कि ऑप्शन नंबर जो सी है वो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी।
और अर्कियोपेट्रिक्स, अर्कियोपेट्रिक्स किस काल में पाए जाने वाला पक्षी था? तो ये जुरासिक काल में पाया जाता था दोस्तों। ऑप्शन नंबर यहाँ पे बी है वो राइट आंसर। और जीवाश्म के अध्ययन को क्या कहते हैं? तो जीवाश्म के अध्ययन को जो कहते हैं दोस्तों उसे पेलियोन्टोलॉजी कहते हैं। ऑप्शन नंबर जो यहाँ पे जो बी है वो राइट आंसर हो जाएगा। और यहाँ पे आप देख रहे हैं कि राइबो कि राइबोन्यूक्लियोटाइड को निम्नांकित में कौन परिभाषित करता है? ये भी vvi प्रश्न है दोस्तों कि राइबोन्यूक्लियोटाइड को निम्नांकित में कौन परिभाषित करता है। तो उम्मीद करते हैं आपका आंसर आ गया होगा कि राइबोन्यूक्लियोसाइड और फॉस्फेट ग्रुप करता है। ऑप्शन नंबर जो डी है वो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। और यहाँ पे आप देख रहे होंगे कि किस कोशिकांग की मदद से स्थानांतरण यानी कि ट्रांसलेशन की क्रिया संपन्न होती है, नाम बताएं। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा दोस्तों कि किस ट्रांस किस कोशिका की मदद से स्थानांतरण की क्रिया संपन्न होती है, तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा दोस्तों वह हो जाएगा राइबोसोम। ऑप्शन नंबर जो यहाँ पे बी है वह राइट आंसर हो जाएगा। और यहाँ पे प्रश्न आप देख रहे हो कि ह्यूमरल असंक्रमणता किससे संबंधित है? ह्यूमरल असंक्रमणता, तो ह्यूमरल असंक्रमणता जो संबंधित रखता है दोस्तों यह रखता है बीटा कोशिका से। बीटा कोशिका is the right answer for this question. और टाइफाइड बीमारी निम्नलिखित में कौन रोगजनक है? टाइफाइड बीमारी, तो ये साल्मोनेला टाइफी नामक जीवाणु से होता है, जो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। और यहाँ पे आप देख रहे हैं केंचुआ, फफूंद, गोबर बीटल तथा मृदा माइट्स आदि में क्या समानता है? तो इसमें जो समानता है दोस्तों वह समानता है डेट्री डेट्रिटिवोरस, यानी कि ऑप्शन नंबर जो डी है वह राइट आंसर। गिर वन किसके लिए विख्यात है? तो गिर वन जब कहेगा दोस्तों गिर वन, तो ये जो विख्यात है शेर के लिए, यानी कि ऑप्शन नंबर जो यहाँ पे डी है वह राइट आंसर हो जाएगा। और यहाँ पे एक पारितंत्र में आहार श्रृंखला कितने प्रकार की होती है? तो एक पारितंत्र में आहार श्रृंखला कितने प्रकार के होती है यहाँ पे पूछ लिया गया है। तो ये ग्रेजिंग और डेट्रिटस, यानी कि ऑप्शन नंबर जो यहाँ पे जो सी है वह राइट आंसर। और निम्नांकित में कौन सा जंतु विलुप्त हो गया है? तो विलुप्त हो गया है डोडो पक्षी जो है यह विलुप्त हो चुका है। ऑप्शन नंबर जो बी है वह राइट आंसर हो जाएगा। मरुद्भिद पौधा निम्न में कौन सा है? तो मरुद्भिद पौधा यहाँ पे पूछ लिया गया है। तो उम्मीद करते हैं आपका आंसर आ गया होगा कि 57 नंबर का नागफनी इसका सही आंसर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर जो सी है वो राइट आंसर हो जाएगा। मरुद्भिद पौधा निम्नलिखित में कौन है? तो ये हो जाएगा नागफनी। प्राकृतिक जीन क्लोनिंग संवाहक का उदाहरण है। तो प्राकृतिक जीन क्लोनिंग संवाहक का जो उदाहरण है दोस्तों यह हो जाएगा ऑप्शन नंबर जो यहाँ पे सी है टाई टी प्लाज्मिड, यानी कि टाई प्लाज्मिड, इसका राइट आंसर हो जाएगा। इस प्रकार से लिखा रहता है टी आई प्लाज्मिड, तो वहीं इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। और यहाँ पे अम्लीय वर्षा के मुख्य कारक कौन है? तो अम्लीय वर्षा के जो मुख्य कारक होते हैं दोस्तों, उम्मीद करते हैं आपका आंसर आ गया होगा कि 59 प्रश्न का हो जाएगा ऑप्शन नंबर जी यहाँ पे बी है वो राइट आंसर हो जाएगा एनओ टू और एसओ टू। सरबती सोनोरा कल्याण सोना किसकी प्रोन्नत किसमें है दोस्तों? तो सरबती सोनोरा और कल्याण सोना ये गेहूं की प्रोन्नत किसमें होती है? और ताइचुंग कहेगा ताइचुंग ये धान की प्रोन्नत किसमें होती है? याद रखिएगा ऑप्शन नंबर यहाँ पे बी है वो राइट आंसर हो जाएगा।
और यहाँ पे दूध किस जीवाणु द्वारा दही में रूपांतरित किया जाता है? तो यहाँ पे हंड्रेड टेन परसेंट विद्यार्थी का जो है उनका आंसर मालूम होगा कि लैक्टोबैसिलस नामक जीवाणु होता है जो दूध से दही में परिवर्तित करता है। कायिक भ्रूणोद्भव निम्नलिखित में किसके द्वारा किया जाता है? तो कायिक, कायिक भ्रूणोद्भव जो होता है दोस्तों वह किसके द्वारा किया जाता है? तो उम्मीद करते हैं आपका आंसर आ गया होगा। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर जो बी है ऊतक संवर्धन, इसका राइट आंसर हो जाएगा। और आर एन ए तरीके से किसे नियंत्रित किया जाता है? तो आर एन ए तरीके से जो नियंत्रित किया जाता है और निमेटोड्स को किया जाता है। ऑप्शन नंबर जो यहाँ पे बी है वो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। सेशन अच्छी लग रही है उसे लाइक जो कीजिएगा दोस्तों, चैनल पर नए जुड़े जो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। आर एन ए आई का प्रयोग रोगाणुओं को नियंत्रित करने हेतु तो किस पौधों में किया जाता है? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा एकदम सही वह हो जाएगा तंबाकू। तंबाकू में निकोटीन जैसे पदार्थ होता है जो कि हानिकारक पदार्थ होते हैं। तो चलिए हम लोग पैंसठ नंबर प्रश्न के बारे में डिस्कस करते हैं कि क्राई आई ए बी किसे नियंत्रित करता है। महत्वपूर्ण प्रश्न है और खतरनाक अच्छा प्रश्न है कि क्राई आई ए बी किसे नियंत्रित करता है? तो कपास के कीटों को करता है। ऑप्शन नंबर जो यहाँ पे सी है वह राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों, ऑप्शन नंबर सी। और मृदा में नाइट्रोजी नाइट्रोजन स्थिरीकरण हेतु हम किसका प्रयोग कर सकते हैं? तो मृदा में पूछा है, तो मृदा में नाइट्रोजन स्थिरीकरण हेतु हम किसका प्रयोग कर सकते हैं? तो इसमें हम लोग दोस्तों कर सकते हैं नील हरित बैक्टीरिया का। ऑप्शन नंबर जो यहाँ पे जो ए है वह राइट आंसर हो जाएगा। और ट्रांसजेनिक मूसो जिसे हम चूहा कहते हैं, तो ट्रांसजेनिक मूसों का प्रयोग किसके लिए कर सकते हैं? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा एकदम सही वो हो जाएगा वैक्सीन की सुरक्षात्मक जांच के हेतु। ऑप्शन नंबर जो ये है वो राइट आंसर हो जाएगा। और रिले रेस्ट्रिक्शन एंजाइम जाने जाते हैं, तो रेस्ट्रिक्शन एंजाइम जो जाने जाते हैं दोस्तों यह मुख्यतः जाने जाते हैं आणविक कैंची के रूप में। ऑप्शन नंबर जो बी है वो राइट आंसर हो जाएगा। जल धारण क्षमता इनमें से किसका गुण है? तो जल धारण क्षमता इनमें से किसका गुण है? तो उम्मीद करते हैं आपका आंसर आगे होगा कि मृदा का वह सही आंसर हो जाएगा। और यहाँ पे प्रश्न पूछ लिया गया है कि किसी खास समय तथा स्थान में किसी खास आबादी में मृत्यु की संख्या को क्या कहते हैं? तो इसे मॉर्टेलिटी कहते हैं। ऑप्शन नंबर जो यहाँ पे जो बी है वह राइट आंसर हो जाएगा। तो दोस्तों इस प्रकार से हम लोग सत्तर में सत्तर ऑब्जेक्टिव को अच्छे तरीके से डिस्कस कर चुके हैं। उम्मीद करते हैं आपको सेशन अच्छी लग रही होंगी लगी होगी। और ज़रूर कमेंट कीजिएगा दोस्तों कि आप सत्तर में कितने प्रश्नोत्तर पहले से जानते थे। और फिफ्टी परसेंट अगर प्लस का आंसर अगर देते हैं तो किसी के में भी दम नहीं है कि आपका पैंतीस से पैंतीस रोक दे दोस्तों। पूर्णतः आपका पैंतीस प्लस आएगा ही, पूर्णतः आप निश्चिंत रहिए कि आपका पैंतीस में पैंतीस ऑब्जेक्टिव सही होंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई उम्मीदें के साथ। तो हंसते रहिए और मुस्कुराते रहिए और अपनी तैयारी को मजबूत करते रहिए। तो आज के इतना ही दोस्तों, थैंक यू.